आप लोग आ गए? ये Alsi के Laddu बहुत बढ़िया बने। आप भी मेरे साथ सीख लीजिए मम्मी से कैसे बनाते हैं। आइए।
Alsi के Laddu बनाने के लिए हमने एक कटोरी गेहूं का आटा, आधी कटोरी Alsi, आधी कटोरी चीनी और एक चम्मच में थोड़ी सी काली मिर्च ली है और हमने थोड़ी से काजू लिए हैं एक मुट्ठी जैसे कटे हुए और यहाँ बड़ी वाली किशमिश को हमने थोड़ा सा काट दिया है छोटा छोटा आप देख सकते हैं उस किशमिश का साइज़। हमने यहाँ खोया घर पे बनाया है और हमने आधे लीटर दूध से बनाया और आप देख सकते हैं कि हमने इसको थोड़ा गीला गीला ही रखा है। अब इसमें हमने चीनी डाल दी। अब जैसी चीनी पिघलेगी हमारा खोया रेडी हो जाएगा। हम अच्छे से चीनी को हिला रहे हैं अभी खोए में तो के अंदर ताकि वो मिक्स हो जाए। दूसरी जगह हमने गैस पे Alsi भुनने के लिए रख दी है। जैसी Alsi भुनेगी तो इसमें से आवाज़ आएगी। देखिए अब Alsi भुन चुकी है और मैं अब आपको आवाज़ सुनाती हूँ। देखिए Alsi अब पूरी तरह भुन चुकी है और इसका रंग देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अब हम Alsi को एक जगह निकाल लेंगे। हमने यहाँ थाली में निकाल लिया अलग से और ये हमने Alsi ठंडी होने के बाद मिक्सर में पीस लिया है। पीसने के बाद Alsi कुछ इस तरह की हो गई है। दूसरी कढ़ाई में जहाँ हमने खोया रखा था अब उसकी चीनी अच्छे से घुल चुकी है। अब हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा घी लेंगे और इसमें हम Alsi के Laddu के लिए आटे को भुनेंगे और फिर इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और जैसे ही आटा भुन जाएगा आप उसका टेक्सचर देखिएगा, कलर चेंज हो जाएगा। आटे को भूनते वक्त हमने गैस को सिम पे रखा है और उसको हम हिलाते रहे बीच-बीच में ताकि वो नीचे लगे ना। देखिए आटा भुनना शुरू हो गया, उसने अपने रंग को बदल लिया है और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। अब इसमें हमने काली मिर्च, काजू और किशमिश डाल दी है और हम इसको अच्छे से भून लेंगे। आप इस आटे को चख के भी देख सकते हैं, ये अच्छे से भुनने के बाद पके हुए आटे का टेस्ट आपके पास आएगा, वो मुझे बहुत पसंद है। हमने जो Alsi भुनी थी आप उसको भी अगर चखेंगे तो वो भी क्रिस्पी क्रिस्पी टेस्ट देगा आप। अब ये हमारा आटा और काजू किशमिश सब अच्छे से भुन गए हैं और अब हम इसकी गैस ऑफ करके एक साइड पे रख देंगे। अब हम उस भुने हुए Alsi के पाउडर को इस आटे में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये करते वक्त हमने गैस नहीं जलाई है, जो आटा हमने भून के साइड रखा था उसी में हमने Alsi को डाल दिया। अब जो हमने खोया बनाया था, चूँकि वो ठंडा हो गया था तो अब हमने उसको वापस से गर्म करने के लिए रखा है। अब हम इस खोए में वो पहले जो हमने आटा और Alsi मिक्स करी थी पाउडर वाला, वो डाल के अच्छे से हिलाएंगे। ये देखिए अब इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट हो गई है। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं। और अब इसको हम थोड़ी देर के लिए हल्का गर्म जैसे ये हो जाएगा तो हम इसके Laddu बनाएंगे। ऐसे हम चम्मच से थोड़ा सा हिस्सा लेंगे और उसको हथेलियों में गोल गोल करके गोल गोल Laddu बनाएंगे।
मम्मी Laddu तैयार हो गए क्या?
हाँ तैयार हो गए, खा सकती है।
Laddu बन गए। अब मैं आपको खा के इसका टेस्ट बताती हूँ। हम्म, बहुत टेस्टी है।